Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं सबसे माफ़ी माँगता हूँ कि मैं बहुत दिनों के बाद फिर से वीडियो बना रहा हूँ। तो आज का वीडियो हम बना रहे हैं ब्लेंडिंग कैसे करेंगे हमारे आर्ट को, क्योंकि अगर आप जितने अच्छे से ब्लेंड करोगे उतना अच्छा आपका आर्ट बनेगा, ड्राइंग बनेगा। तो मैं कुछ घरेलू सामान है और कुछ मेरे प्रोफेशनल है, तो उनका इस्तेमाल करके मैं आपको बताऊंगा कि आपको बेस्ट ब्लेंडिंग कैसे कर पाओगे। तो सबसे पहले मैं ये फोर बी का पेंसिल पकड़ा हूँ, इससे मैं एक पहले शेड कर लेता हूँ। पहले थोड़ा प्रेशर के साथ कीजिएगा, फिर उसको हल्का हल्का लाइट प्रेशर के साथ ऐसे कंटिन्यूसली आप ऐसे लाइन खींचते रहेंगे तो वो हल्का सा एक शेडिंग के शेप में आ जाएगा। इसको ब्लेंड करने के लिए मोस्टली ये ब्लेंडिंग स्टिक है, उसका यूज़ किया जाता है। फर्स्ट वे हम इसके साथ ब्लेंड कर सकते हैं। ठीक है, और दूसरा तरीका ब्लेंडिंग करने का, एज इट इज़ मैं फिर से वही स्टेप को फॉलो कर रहा हूँ। देखिए दोस्तों, ये है एक फ्लैट ब्रश, इसके यूज़ से भी आप जो है ब्लेंडिंग कर सकते हो। तो इसके लिए मैं दो तीन तरीका का, दो तीन तरह का मैं ब्रश रखा हूँ। ये मेकअप वाले ब्रश में आ जाते हैं, ये बहुत ही स्मूथ सिंथेटिक हेयर वाले हैं ये दोनों, तो इनका भी यूज़ कर सकते हो, इनमें से कोई भी आप यूज़ कर सकते हो। तो इसको यूज़ करने के लिए आप सर्कल मोशन के साथ धीरे-धीरे जब ऐसा करोगे तो वो जो टोन है वो थोड़ा डार्कर भी हो जाएगा और इतने अच्छे से मिक्स हो जाएगा एक सभी लाइन आपस में कि आपको लाइन दिखेंगे नहीं, और बहुत अच्छे तरीके से ब्लेंड होता है ब्रश के साथ करोगे तो। इसमें थोड़ा कंट्रोल करना पड़ता है, लेकिन धीरे-धीरे जब आप कंट्रोल सीख जाओगे तो आर्ट बहुत ही बेहतरीन बनता है इससे। ठीक है, जैसे मैंने इस पर ब्लेंड किया है और आपको अगर मान लो कहीं और शेड भी करना है बिना पेंसिल के टच किए, तो आप इसी ब्रश के थ्रू फिर से शेड भी कर सकते हो। देखो मैं एक लाइन बना रहा हूँ हल्का हल्का, ये रहा, देखो मतलब लाइट शेडिंग भी करना हो तो आप इस ब्रश के साथ कर सकते हो, जब अगर आप एक बार इसमें ब्लेंड किए होंगे तो। तीसरा तरीका है ब्लेंड करने का, ये भी एक प्रोफेशनल ही तरीका है। ये अगर आप ऐसे लाइन खींचते हो तो आपको हमेशा इसके अपोजिट डायरेक्शन में फिर से एक बार लाइन खींचना होता है, तो वो ऑटोमेटिकली जो है ब्लेंड हो जाता है। ये थोड़ा रियलिस्टिक लुक के लिए अच्छा रहता है, ठीक है। चौथा तरीका है फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। फोर्थ में आप चाहो तो अगर आपका फिंगर्स जो है, आपके फिंगर्स जो है अगर वेट नहीं हो, पसीने से भीगे हुए ना हो, तो आप जो है इसको यूज़ कर सकते हो फिंगर्स के साथ भी ऐसे ब्लेंड करके। लेकिन फिंगर्स के साथ दिक्कत ये होता है, ब्लेंड तो बहुत अच्छा होता है, बट होता ये है कि हम लोग कभी-कभी एक छोटा स्मॉल एरिया होता है, जैसे मान लो मैं रोज़ बनाता हूँ, है ना, तो ऐसे प्लेसेस पे मैं ब्लेंड करने के लिए अगर फिंगर का यूज़ करूँगा तो वो टोटली ब्लेंड हो जाएगा। अगर मुझे एक, एक प्रॉपर वे में अगर ब्लेंड करना हो तो ऐसे सिचुएशन में मैं क्या यूज़ करूँगा कि एक ब्लेंडिंग स्टिक लूँगा, उसके थ्रू मैं ब्लेंड करूँगा, ताकि मैं छोटे छोटे सर्कल एरिया में जहाँ पर मुझे करना ब्लेंड मैं उसी जगह पे करूँ, अदर एरिया को वाइट ही रहने दूँ। अब आप आर्ट बनाते समय ये भी डिपेंड करता है कि आप कौन सा टूल कहाँ यूज़ कर रहे हो। ये नहीं कि आपको मैंने ब्रश के बारे में बताया तो आप हर जगह ब्रश यूज़ कर रहे हो। तो आपको यूज़ करना है, कभी ब्लेंडिंग स्टिक यूज़ करना है एरिया के अकॉर्डिंगली, कभी आपको ब्रश यूज़ करना है, ठीक है। तो ये चौथा तरीका हो गया फिंगर्स के थ्रू। और पांचवा तरीका है मेरा, पांचवा तरीका अगर मान लो आप, ये मेरा सबसे फेवरेट है, अगर आप स्मूथ पेपर में अगर ड्राइंग बना रहे हो स्मूथ पेपर में, तो आप ये यूज़ कर सकते हो। ये कॉटन है, देखिए कॉटन दो तरीका का मिलेगा आपको। ये मेडिकल कॉटन है जो थोड़ा कड़क है, ज़्यादा स्मूथ नहीं है। इससे जब करते हैं तो पेपर ज़्यादा रफली घिसता है, तो टेक्सचर थोड़े हमको टेक्सचर वाला शेडिंग मिलेगा। और ये बहुत ही सॉफ्ट कॉटन है, रुई है जो हम दिए और बाती में लगाते हैं, जो भी है। तो आप इसका यूज़ करें, मैं रिकमेंड करता हूँ। अगर स्मूथ स्किन बनाना हो आपको फेस, फेस में, तो इसके थ्रू अगर करते हो तो ये बहुत ही स्मूथ ब्लेंड करता है। ये मेरा फेवरेट है। देखिए ये हो गया पांच तरीके जो मैंने आपको बताया है कि ब्लेंड कैसे करना है। इसके अल्टरनेट में आप यूज़ कर सकते हो कोई कॉटन का रुमाल, इसके थ्रू भी आप कर सकते हो ब्लेंडिंग। लेकिन यही याद रखना आपको कि ये सब टूल्स को आपको एग्जैक्ट वहीं प्लेस पे यूज़ करना है जहाँ हम कर सकते हैं। अगर छोटे छोटे प्लेसेस है जहाँ पर हमारी उंगली उस प्लेस के हिसाब से बड़ी है तो आपको ब्लेंडिंग स्टिक यूज़ करना है, ठीक है। और अगर आप चाहो तो ईयरबड बहुत सारे लोग यूज़ करते हैं, ईयरबड भी यूज़ कर सकते हो। तो देखने के लिए, मेरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।